हलो दोस्तों कैसे हैं सब? स्वागत है अब सभी का कॉमिक बल चैनल कर तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं राज कॉमिक्स में परचंडा सीरीज की अगली कॉमिक्स अमर शक्ती वायू जिसके दम पर कायं में सारा संसार और उसमें रहने वाले प्राणी वायू जो अपने साथ बहा कर ले जाती है जीवन दाइनी सांसे इसी वायू में जाने कहां से आकर मिला था या विचित्र सद्ध हुआ जिसके औशदालों के बाहर देखी जा सकती है उन लोगों की लंबी-लंबी कतारे जिन पर अचानक रोगों की घोर विबदा आन पड़ी है अचानक ही शरीर पर ओग आये दुख दाई विचित्र फोडे और विचित्र धंग से आखें आने की बिमारी ने बुरी तरह जकट रखा है लोगों को आखें आने का रोग आई फिलू लाग प्रतनों के बाद भी लोगों को इन बिमारियों से छुटकार रही मिल पा रहा है पर नाम सरूप विचित्र फोडों की बज़े से सैक्डों लोग मिर्थी को प्राप्त हो चुके हैं और हजारों अंधे हो चुके हैं आखों के विचित्र रोगों की बज़े से नगर में, आप सच कह रहे हैं ना महात्मन, हाँ वत्स, हमारे पास एक ऐसी वहस्ट दिये जो तुम्हें पल पर में भला चंगा कर सकती है, अगर ऐसा है महात्मन तो दीजी हमें वहस्टी, कीजी हमारे अती दुगदाई कस्टो का निवारण, अच्छा वत्स, कहकर उस महात् मुझे लेने दो, हट जाओ मुझे लेने दो, पीछे हट ओए, पहलवान, फनने खां को शीशी नहीं मिली तो किसी को नहीं मिलेगी, टुकुर टुकुर देखते रह गए जिनके हां शीशी नहीं लगी और उन जिनके हां शीशी लगी वे, गटक गए, वे तो पूरी की मतकार, अरे मेरे फोड़े गायब, मेरे आँखे ठीक हो गई, हाँ हम चंगे हो गए, ये सब इन महात्मा का परताब, अरे महात्मा जी कहां गए, अभी तो यहीं थे, कहां चले गए, ढूंडो उने, वह हमें चंगा कर सकते हैं, और जोर जोर से महात्मा की खोश शुरू हो ग सुई ढूंडी जाती है, महात्मा को खोशने का हुकम, दंदना दिया उन्होंने भी, परजा के साथ राज्य के सैनिक भी चुड़ गए उस महात्मा की खोश में, आखिर सफल हुई वह खोश, वे रहे, वही हैं वे महात्मा, जल्दी ही माराज, ढक्का सिंग की परजा के सा ढक्का सिंग भारी परजा के साथ महात्मा की खुटिया में उपस्तित थे, आप ही तिल तिल करके मरते मनिश्य को बचा सकते हैं महात्मा, हमें अपनी चमतकारी औरजदी दे कर कितग्य कीजिए, गंबीर सर में बोले महात्मा, मैं तो मैं वह औरजदी देने में असमर्त वह स्थान तो जानते ही होंगे आप, हमें उस स्थान के बारे में बताईए हम उस औरजदी को वहां से प्राप्त कर लेंगे, मस्तक पर बल पढ़ गए महात्मा के, उस औरजदी को पाने का क्याल छोड़ तो राजन, जहां वह औरजदी पाई जाती है, वहां सादर नो नहीं पहुंच सकता, क्योंकि भेंग करता कि हर प्रकाश्टा से भेंग कर, और खत्रों की हर सीमा से बढ़ कर खतरना के वह स्थान, वहां तो सिर्व वहीं पहुंच सकता जिसके हिर्दे में पाउ सेर का तिल हो, जो मृत्यू की क्रूर आँखों में जहाकर भी पिचलित न हो, क्या ला सकते हैं ऐसा शुरूर, ऐसा महावली, किसी के बोलने से पहली बोल पड़े राजकुमार, धील और धिललर, हम ला सकते हैं, ऐसा पराक्रमी, हम जानते हैं कि, हम जानते हैं, उसे नाम है उसका, प्रचंडा, प्रचंडा बचाओ, हाँ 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 हाँ, फके तुम अपने आप बचकर भाग सकते नहीं और कोई तुमें बचाने आ सकता नहीं बचाओ बचाओ क्योंकि जो भी बचाने आएगा उसे कच्छा ही चबा जाएगा तब ही उन्हें चबाने के लिए फौलाद के तार चाहिए डुस्ट जो तुम जैसे का नाश करने के लिए सौयम को फौलाद बनाए गूंगते हैं प्रचंटा प्रचंटा आगया अब खैर नहीं इसकी विद्द से भी अदिक फूरतिला निकला फफेड सिंग अब इस चुए की खैर नहीं क्योंकि मैंने इसे भून कर तंदूरी आदमी बना कर खाने की सोच लिया बस प्रचंटा पर एक ही बार करने में सफाल हो पाया भवकता हुगा अपने पंजों से फ़ार डालूँगा मैं तुझे प्रचंटा दोड़ा वो प्रचंटा की तरफ कि तभी अरे भडाक से ओंदे मूह गिरा भै फिर प्रचंटा ने नहीं दिया उसे समनने का कोई भी च्छाना फफेड सिंग जबीन में घुसरीड करी माना प्रचंटा तुम जैसे बोच को धर्दी पर रहने का कोई अधिकार नहीं प्रचंटा जाने कैसी रहसे में बिमारी है लाग लाज कराने के बाद भी चुटकारा नहीं मिलता इससे काश मैं रोग प्रचंटा के लिए कुछ कर सकता कुछ क्या बहुत कुछ कर सकते हो तुम इनके लिए मित्र परचंटा और इसलिए तुमें खोशते हुए यहां आप पहुचे हैं हम कुछ देर बाद ही सोच लो वत्स एक बार फिर सोच लो क्योंकि साक्षाद मुर्तियों से दो दो हाथ करने जैसा काम होगा वह है मानवता की भलाई के रास्ते पर जो निकलते हैं में सिर्फ कफन बाद कर निकलते हैं कुरूर मुर्तियों में इतना सास नहीं होता कि वह उन्हें इनके रास्ते से डिका सके इसलिए मैं महात्मन इसलिए हे महात्मन आप ने डरोकर इस धान के विशह में बताईए मैं हर संकड के सीने को चीड़ा वहां से मनिश्यों को प्रिश दोर तक लिए चलता हूं चलिए महात्मन बहाना बेहत भ्यानक था वह इस्तान जहां कूंच रीती उस महात्मा की अब आज यह है उस अग्यात इस्तान तक पहुंचने का रास्ता जहां यह खतम होगा वहीं तुम्हें एक बहन करतान मिलेगा उसी के पास मिलेगी तुम्हें वह जीवन दाईनी और्षती लेकिन साब्धान उस तक पहुंचना इतना आसान ना होगा वहां तक पहुंचने के लिए सैकड़ों जानलेवा संकटों से ठकराना पड़ सकता है तुम्हें अब तुम जाओ चलने से पहले रुका प्रचंड़ा और महात्मा से उथल पुथल मचाते उन प्रश्णों को आपको यह सक कैसे पता चला और फिर जब उस और्षती ता पहुंचना इतना कठीन है तो आप उस तक कैसे पहुंच गए कैसे प्राप्त कर ली आपने वह और्श्टी मुस्कराय और बेहशान सर में बोले महात्मा हम दिवे पुरुशेवत्स कहीं भी पहुंच जाना और कहीं कुछ भी प्राप्त कर लेना हमारे बाएं हाथ का खेल है काट दी महात्मा ने प्रचंड़ा की बात यह सम्में संभात करने का नहीं है वस बलकि कुछ करने का है जाओ अपने लक्ष की तरफ जाओ तुरंती मां से रवाना हो गए मात्मा प्रचंड़ा को वही हका बक्का खड़ा छोड़कर चाने क्यों मुझे रहसमी लग रहा है यह मात्मा खेर इस बारे में बाद मैं सूचूँगा पहले मा देव साथ रहना मौत के अंजाने सफर पर चल पड़ाता है प्रचंड़ा इधर मात्मा हा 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 आखिर मैंने तुझे अपने खेल का मोहरा बना ही लिया प्रचंड़ा हा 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 गर्वगस आगर दिखने लगा रक्तमबा की आँखों में एक अजूबा एक अचंबा उसने भी मरा हुआ समझ लिया था मुझे तभी तो पूरी नफरस से उसने ठोकर मारी थी मेरी लाश को बड़ी आई थी मेरा खेल खतम करने वाली लेकिन वह उसका भ्रह्म था मेरी नहीं मेरे प्रतिवम की लाश दिव है मैं तो सही सलामत खड़ी थी अपने अद्बुत त तो पास्त्र के पास हाँ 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 रक्तमा तु जीवित है हाँ जीवित हूँ मैं तुझे मिर्तिव देने के लिए मेरे कल दबाते ही तो पास्त्र जूट पड़ी शाक्षात मिर्तिव मिर्तिव जिसमें जिससे लाक चाहकर भी ना बस सका भा जो राक्षास्वीर कहल आता था, निश्परान होकर धराम से मेरे कदमों में आगर आता मैं, उस खेल में शेह जरूर हुई थी, लेकिन मात नहीं पाई थी मैंने, हार कर नहीं बैटी थी मैं, इसलिए अमर्शक्तियों को परचंडा द्वारा ही प्रात करने की योजना बनाई मैंने, जिसके तहत सबस को वायू में फिलनाया था, मैंने, जिससे मनुष्य रोग ग्रस्त होकर अकान मुल्टिक मरने लगे, फिर मैंने ही मातमा बनकर लोगों को चंगा होने की औरश्टी दी, मैं जानती दी मेरे दोरह दी गई औरश्टी की चर्चा चाहूँ और फैली वे फैल जाएगी, और ल अरश्टी नहीं, अमर शक्ती मिलेगी, क्योंकि अरश्टी तो मेरे पास है, और वह अरश्टी प्रचंडा को तभी मिलेगी, जब वह मुझे अमर शक्ती सौपेगा, इधर प्रचंडा, यह विचितर सा गोला पूरी तरह से रास्ते को रोके पड़ा हुआ है, आगे अरश्टी प्रचंडा की तभी, गोले को फाल का प्रचंडा के सामने आखड़ा हुआ वैजो था, चिकना महा बली चिकना, मुझे से बचकर ना कोई भाग पाया और नाई भाग पाएगा, क्योंकि मैं हूँ चिकना, महा बली चिकना, चिकना, अगर तुझे मार मार कर मेरा नाम, चिकना है, मा बली चिकना, प्रचंडा ने खड़ा होने का प्रयास किया तो फिर गिर पड़ा, उफ इसके हां से निकला बहुत चिकना, यह प्रदार मुझे तो अपने पैरे पर खड़ा ही नहीं होने तेरा, उस तक कैसे पहुंचू मैं, अचानक चिहों पड़ अब तुझे खुरदरा करेगी धरा शक्ती, तो तब प्रचंडा के हांसे, हांस के इशारे के साथ ही चला जो रेत का तुपान, तो तब तक चलता रहा, जब तक रेत का बड़ा धेर ना बन गया चिकना, बेचारा चिकना, माहवली चिकना, हलकी सी मुस्कुराट खेलाई प्रचंडा के अध्रों पर, और दूसरे ही पल गायब हो गई, क्योंकि उठा था अजीब शोर, जिसे उत्पन्य करने वाली थी, चील, अपने शिकार को एक ही चपट्टे में चपट जाती हूँ, इस तरह, उफ, दबोशलियोस ने घातक पंजो में चील ने प्रचंडा को और भड़ा दिया अपना मूँ, चील फाड़ कर खा जाओंगी, अब मैं तुझे आए माना अफ, लेकिन चील का मूँ परचंडा तक पहुँच बता उससे पहले ही, धरा के सीने से निकल कर वा अद्बु धकन जालिब टाउस के मूँ से, इधर परचंडा ने अपनी कि मैनत का, चील के दो तुकड़ों में बट कर हो जाने, बट बांट करी आगे बड़ा प्रचंडा, उस औरजदी को पाने के लिए जाने और क्वासी किसी मुश्किलों का खस सामना करना पड़ेगा, अब किसी मुश्किल का सामना नहीं होगा, किडे, क्योंकि तुझे प्रचंडा के इच्छा वेक्त करने भर की देर थी कि आ गया, उसके हाथ में वे हतियार, अब देखते हैं खोपड़ी, खोपड़ी तोड़ की कौन कि इसकी खोपड़ी तोड़ता है, दूसरे इच्छन दो शक्तिचाली प्रहाट टकरा गए आपस में, पहले तूटा पड़ा था अपनी मंजिल की तरफ, और तब जब मिली उसकी मंजिल तो इस तब द रह गया भै, आओ, आओ मानव थोबड़ा घाटी में थोबड़ा तैते तो मारा स्वागत करता है, थोबड़ा घाटी, तो क्या मैं थोबड़ा घाटी में आ पहुंचाऊं, हाँ, लेकिन यहाँ आकर वापिस नहीं लौट पाओगे तो, क्योंकि अमर्शक्ती को प्राप्त करने की इच्छा को लेकर यहाँ आने वालों को थोबड़ा कभी वापिस नहीं जाने देता, पिचंडा ने बताया अपना वहाँ आने का कारण, मैं यहाँ आमर्शक्ती लेने नहीं आया यहाँ थोबड़ा, मुझे तो प्राप्त करनी है वाए, चमतकारी औरश्दी जो लाखो रोग्रस मनिश्यों को नया जीवन दे सकती है, गला फाल कर हसा थोबड़ा देत, हाहाहा, मुझे चक्मा देने का प्रयास मत कर मानव, और सीधा-सीधा मेरा आहर बनने की तयारी कर, मैं वादा करता हूँ, तो से, मैं तुझे इतने प्यार से खाऊँगा कि तुझे कोई कश्ट नहीं होगा, दूसरे इपल थोबड़ा देत की सिर के उपर नजर आने लगा, एक बड़ा थोबड़ा, अब खैर नहीं तेरी, आजा मेरी बाहों में आजा, उचल कर बचाए आ अपने आपको प्रचंडा ने, उसी के साथ जॉयला मुगी की भाती क्रोट, भड़ा कोठा थोबड़ा देत का, दुष्ट मानव, अब थोबड़ा देत चीजे बहुत ही दर्दनाग तरीकी से मिर्ती की कोद में पहुँचाएगा, अब खैर नहीं, आजा, तडप गया प् नर्ती की निर्थ करती थोबड़ा के थोबड़े पर, अचानक धरती में कैसे समा गया यह मानव, कहां चला गया यह? मानो थोबड़ा देत के पृष्णों का उत्तर देने के लिए हाहा का री तरीके इसे धरती से बाहराया परचंडा, घब्रा मत थोबड़ा, ते रे बस स अब था प्रचंडा के लिए सोचने समझने का अफसर लोगों की रोगों से मुक्त करने वाली और यहां नहीं है तो फिर उन महात्मा जी ने मुझे यहां क्यों बेजा मुझे यहां पहुंच आकर और मेरे हां तो थोबड़ा जाती कि हत्या करवाकर आगिर वे महात्मा चाहते क्या है प्रचंडा के प्रिश्णों का उत्तर दिया उसके मस्तिस से ठकराई मानसिक तरंगों ने अमर्शक्ति अमर्शक्ति चाहता हूं मैं तभी योजना बनाकर मैं तुम्हें थोबड़ा घाटी में भेजा था लेकिन तुम हो कौन क्यों चाहते हो तुम अमर्शक्ति और कहां है मनिश्यों को रोग मुद करने वाली वहाश्ति सब जान जाओगे प्रचंडा पहले अमर्शक्ति लेकर रक्ष रक्षपुरम पहुंचो रक्षपुरम पहु अब मौजूद प्रचंडा के कंट से निकल रहा था आश्चर भरस और राजकुमारी रक्तमभा तुम तुम ती उस महात्मा के वेश में तुम ने भेजा था मुझे अपने शद्यंत के चाल में फसा कर थोबड़ा घाटी ठीक समझे तुम प्रचंडा मैं ही ती वह महात्म मैंने तुम्हें आउश्दी के नाम पर थोबड़ा घाटी इसलिए भेजा को कि अमर्शक्ति के नाम पर तुम वहां कदम कदापी नहीं जाते फिर वह आउश्दी कहा है उधर वह है आउश्दी जो मेरे दोरह फिलाएगा रोगों का नाश कर सकती है लेकिन वह तब लेकिन तुम्हें जब तुम अमर्शक्ति मुझे सौब्ट होगे और हाँ कोई चालागी करने की कोशिश मत करना परचंडा वरना और और अश्दी जे भड़े घड़े को नश्ट कर डालूंगी मैं और अगर ऐसा हो गया तो फिर पूरा विश्व कभी भी रोग मुक्त नहीं हो सक करना एसम Nico 400 मैं तुम्हें अमर्शक्ति देने के लिए तैयार हूए बेवाश हो मबूत कर देंगी प्रचंडा समलने से पहले ही फस गया प्रचंडा और पिलनों के चाल में और तड़ा-पुठा किसी जल्विन मचली की भाती पूपर इधर तोड़ दी रक्तंबा ने ऑश्टी के घड़े से बंदी रसी फल सरूप धरती से टकरागर भडाक से फूट गया और मिट्टी में मिलती चले गई उसमें भरी ओश्टी क्रोश से भबकते प्रचंडा ने अपने आपको किरण से बचाने का किया वह उपाय किर्णों की इस रसी का छोर पकड़ कर इसे अपने से अलग करना होगा और या या प्रचंडा के आज़ाद हो देखा था किर्णों इसके वारों को समालना मुश्किल हो रहा है इसे रोकने के लिए क्या मुझे इस्तरी जाती पर हाथ उठाने का पाप ना करना पड़े इसलिए हमें आना पड़ा और अपने साथ लाना पड़ा चट्टानों को चट्टानी को यह उस डुष्टा को भरपूर सबक सिखाईग उसी पर रक्टमबा ने किंड़नों की बारिष सी कर दी लेगिन चट्टानी नशानदार तरीके से नस्ट किया उठानों को सिर्फ बचाव कर गई कहां चुप रह गई चट्टानी चट्टानों का तुफान से चला दिया उसने तो रडख़ाई रक्टमबा और ऐसी रडख नहीं दिया धन्नवाद अपनी धरती माँ को खुशी इस बात की हमाता है कि आपकी साहिता से एक पापिन कांथ हुआ लेकिन दुख इस बात का है कि आपके सीने से टकरा कर फूट गया वै और और गड़ा और नश्ट हो गई हाँ पुत्र जिस समय यो मुझे पर गिरा था तभी मैंने पूरी तरह तभी मैंने इसे पूरी तरह सोक कर इसे मिट्टी से बने विशेश के लक्ष में एक खटा कर लिया था मैं जानती थी मेरे पुत्र की खोई प्रसंता लोटाने के लिए मुझे इसकी आवाशकता पड़ेगी किसी अबोध बालक सा अपनी धरती मां से लिपढ़ गया प्रचंडा तुम बहुत अच्छी हो मा तुम बहुत अच्छी हो फिर प्रतेग राज्यों में बार्टी गई बार्श दी जिसे पीकर सभी लोग चान लेवा प्रचंडा समाप्त चलिए दोस्तों वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं मिलते हैं प्रचंडा की अगली कॉमिक्स और आगरी कॉमिक्स शंखा में तब तक के लिए धन्नवाद